नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर शुषा पवार सर्वोत्य हास्पिटल फरिदावाद की आईस्यू की डिरेक्टर आपसे इस करोना वाइरस के बारे में कुछ चंद बातें और शेयर करना चाहती हूं पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमें करोना वाइरस को स्टेज 2 में ही रोक लेना है हम नहीं चाहते करोना वाइरस स्टेज 3 में किसी भी प्रकाल जाए तो मैं आपको कुछ चंद बातें बताती हूं आज फोमाइट्स के बारे में अब हम घर में आईसोलेट हो गए हैं और हमें हमें अपने आपको सुरक्षित रख रहे हैं हम बाहर नहीं जा रहे हैं लेकिन हमें फोमाइट्स का ख्याल रखना है अब फोमाइट्स क्या चीज होती है Phomites वह बस्तु होती है जिस पर की वायरस अटैज हो जाता है, अच्छोटा सा एंजामपल ले लीजिए, निउस्पेपटर, आम रहे । हमारे घर मेसे रोज सब anterior accessories आता है वहाई हमें newspaper देता है और हम newspaper पढ़ते हैं, प्ट यह यूस्पेपर में वाइस अटाच हो सकता है, तो न्यूस्पेपर विल आक्ट अस फोमाइट, इसके अलावा दूसरी चीजें क्या है, जैसे मिल्क पैकेट का एक्जाम्पल ले लिजे, अभी हम मिल्क पैकेट्स ले रहे हैं, तो मिल्क पैकेट में भी एक फोमाइट की तरह एक्ट कर सकता है, So now the problem is Fomides, हमें Fomides से दूर रहना है, हमें अपने घर में Fomides की एंट्री नहीं करनी है, So ये तो है problem, इस problem का कुछ solution है, Yes, जैसे मिल्क पैकेट्स हैं, तो आप उनको running water में detergent के साथ wash कर सकते हैं उसके बाद आप उन्हें इस्तिमाल कर सकते हैं आप बाहर से कुछ और समान आपने मंगाया है तो अगर वो समान खराब होने वाला नहीं है तो उसको carton को वहीं छोड़ दीजे So at least ऐसा करने से 12-24 घंटे बाद वाइरस खुद ही उसमें मर जाएगा फिर आप उसको इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ दोर बाते हैं मैं अभी भी देख रही हूँ लोग बाहर घूम रहे हैं ग्रोसरी की शॉपिंग कर रहे हैं तो ये सब चीजें हम 15 दिन के लिए रोक सकते हैं हमें ये सब चीजें रोकनी होंगी अगर हम ये नहीं रोकेंगे तो हम एंट रिस्क हैं और अगर आप बाहर जाही रहे हैं आपको लग रहा है कि ये असेंशिल काम है इसके बिना आपका काम नहीं होगा और आपको जाना ही है तो सिच्वेशन में आप क्या करेंगे तो घर आईए सबसे पहले आप किसी भी डोर्णॉब किसी भी हैनल को मच हुए घर आके सबसे पहले आप अपने कपड़े चेंज करिए कपड़ों को वाश करिए नहीं आईए आप देख रहे हैं मैंने सर पे कैप डाली है बिकॉस मैं अपने हेड को प्रोटेक्ट कर रही हूं बिकॉस मैं नहीं चाहती कि मेरा हेड पे जो मेरे हैर है वो एक फोमाइट के जैसे आक्ट करें सो अगर आप बाहर गए हैं तो आपको complete पूरा नहना पड़ेगा अपार्ट फ्रम दैट आपने जो लड़के बाहर जा रहे हैं या आपके servants हैं उन पर भी आपको पूरा ख्याल रखना है सो यह सब चीजों का ख्याल रखिए stay safe, stay home, avoid fomites fomites are the things now which you have to take care घर पे रहते हुए हमें fomites से दूर रहना है नमस्कार